Star Delta Transformers Limited 695 current price 5 percent upper circuit हुई है ऑन सैटरडे। ये कंपनी के बारे में अगर हम देखें तो मार्केट कैपिटल है सिर्फ 208 करोड़, छोटी सी कंपनी है, फेस वैल्यू टेन रुपीज़ की है और उसके ऊपर earning per share forty one rupees, cash earning per share और भी अच्छा है forty four rupees. Price earning sixteen से 17 तक है, 16.71, तो कंपनी महंगी नहीं है। Capital goods electrical equipment peer comparison हम करें बड़ी कंपनियों के साथ तो Star Delta Transformer का प्राइस अर्निंग जो है वो ऑन अ लोअर साइड है। अभी सबसे इंपॉर्टेंट प्रमोटर का शेयर होल्डिंग कितना है? प्रमोटर का शेयर होल्डिंग है 75 परसेंट और पब्लिक के पास है 25 परसेंट। और पिछले सालों में अगर देखें 2017 से लेकर अभी तक तो प्रमोटर्स ने अपना शेयर होल्डिंग बेचा नहीं है, यानी कि उनको कंपनी में फेथ है, भरोसा है कंपनी पर, इसीलिए उन्होंने अपना शेयर होल्डिंग नहीं बेचा है। पब्लिक के पास 25 परसेंट है। जिस कंपनी में प्रमोटर्स का ज़्यादा होल्डिंग हो उसी में पैसा लगाना चाहिए। ये कंपनी की मैं बात नहीं कर रहा हूँ, on a general rule, as a general rule ये आप ध्यान में रखें। अभी ये स्टॉक चार्ट देखें तो 2015 से ये चार्ट है, 2023 जनवरी तक तो प्राइस सौ, सवा सौ, डेढ़ सौ तक घूमती थी, लेकिन पिछले एक साल में काफ़ी तेज़ी से बढ़ी है। यहाँ पे देखें प्राइस बढ़ी है काफ़ी फास्ट और यहाँ से आ, पिछले एक सवा महीने में प्राइसेस वापस करेक्ट भी हुई है। देखिए compounded annual growth rate profit का तीन साल का है नौ परसेंट, मतलब पिछले तीन सालों में प्रॉफिट बढ़ा है नाइन परसेंट से और स्टॉक प्राइस बढ़ी है वन not six percent. तो प्रॉफिट के मुकाबले प्राइस काफ़ी तेज़ी से बढ़ी है, यानी कि शेयर अभी महंगा है, ऐसा आप कह सकते हैं। अब यहाँ पे देखें एट्थ मार्च को 143 यानी कि डेढ़ सौ रुपीज़ का भाव हुआ करता था एक साल पहले, और फिर प्राइस बढ़ना चालू हुआ। देखिए वॉल्यूम्स बढ़ते चले गए, बढ़ते चले गए, यहाँ पे काफ़ी वॉल्यूम्स देख सकते हैं। ये पूरा जो अपमूव है वो काफ़ी वॉल्यूम के साथ था और फिर 980 का हाई बनाया है। ये स्टॉक का बीएसई लिस्टेड है, बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज में ही लिस्टेड है। और फिर यहाँ से प्राइसेस करीब थर्टी परसेंट नीचे आई, ऐसा लग रहा है ट्वेंटी फाइव थर्टी परसेंट, और करंट प्राइस है six ninety five point eighty five. तो प्राइस, स्टॉक प्राइस अभी फाइव परसेंट अपर सर्किट में है, तो क्या ये प्राइस अभी ऊपर जाएगी? देखिए मुझे लगता है कि कैश अर्निंग पर शेयर और अर्निंग पर शेयर देख के Star Delta Transformers आपको ध्यान में रखना चाहिए। अ, अभी ये स्टॉक ओवर प्राइस्ड है और थर्टी परसेंट ऊपर से डाउन भी है, तो यहाँ पे जिन्होंने लिया वो वेट भी कर रहे होंगे कि ये प्राइस ऊपर जाए और हमें निकलने का मौका मिले, पर मुझे लगता है कि ये प्राइस अभी जल्दी से ऊपर नहीं जाएगी। पर ये स्टॉक आप ज़रूर ध्यान में रखें। ये वीडियो एजुकेशनल पर्पज़ के लिए ही है और अपने एडवाइज़र की सलाह लेकर ही इन्वेस्ट करें। Thank you.